पर्चम लहरा रही है चाहिए शित्र को ही भी हो और देश की जनता भी अब युवाओं पर ज्यादा भरोसा दिखाने लगी है ऐसा ही भरोसा दिखाया है बांसवाडा की जनता ने प्रियंका डावी पर जुनके हाथ में थमादी गई है अठारे हजार लोगों के विकास की कम जी हां देखे खास रिपोर्ट कि कहते हैं जिस तरफ जवाणी चलती है उस और जमाना चलता है परदेश के जंजाती अंचल कहे जाने वाले बासवाडा में जवाणी का बोलवाला दिखा है जनता ने पुरानी नेताओं को छोड़कर जुवा नेताओं पर ज्यादा भरोस जार क्या वादि का परतम दित्तो करेंगी तब से पहले तो मैं अपने जनता का धेनने वाद देना चारती हूँ कि उन्होंने मेरको यूवा समझ कर मुझे सपोर्ट किया और मुझे सरपंच बनाया इस उमीद से मैं अपने लोगों को बहुत विकास करना चर्टी हूँ अपने लोगों का ताकि उनको कोई भी समस्या नहीं आए ब्यासी दूतिय वर्ष की छात्रा प्रियंका डावी ने दस उमीदवारों को हरा कर जीत हासल की प्रियंका कहती है कि उनका किसी राजमितिक दल से कोई संबंद नहीं वो सिर्फ और सिर्फ पंचायत में विकास करेंगी जिसके लिए प्रियंका ने ब्लूप्रिंट तयार कर लिया है प्र्यांका कहती है कि पांस साल मैंसा काम करेंगी जिसे लोग याद रखेंगे ग्रामिरों का क्याना है कि हर बार विकास के वादे किये जाते थी लेकिन पंचायत में विकास नहीं होता था लिहाजा इस बार ग्रामिरों ने पढ़े लिके युगती प्रियंका को अपना नेता चुना है हमने युवा सरबन चुने है इसलिए सुने है कि ये सब इंगलेश में ओन लाइन है ओन लाइन के बाद में ये युवा सरबन चमाते देखे कि कौन सा कागस कहा जाता है कौन से ले पढ़ाई है क्या इसके में ये सब देखेंगी में लक्ष रही है कि गाउं के लोगों का और में बड़ी-बड़ी जो भी प्रोड़म में ग्राम वस्विक लेकर उनको साथ लेकर चलने का ये सब घुसला हमने हमारे इनको दिया है सरबन साब को और लोगों ने ये समर्दन किया कि युवा सरबन चे दौर बदल ला है पुराने नेताओं के पाउं के नीचे से सियासी जवीन खिसकती नजर आ रही है क्योंकि जनता अब वादों में नहीं काम पर यकिन करती जो इस पंचायत में क्या विकास कारिय करती है और क्या जनता की उमीदों पर खरी उतरती है केमरा में कुणाल त्रिवेदी के साथ